नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ फिजिक्स का 50 क्वेश्चन का सेट नंबर वन। जी हाँ दोस्तों, 50 क्वेश्चन का सेट नंबर वन जो कि हमारे प्रीवियस क्वेश्चन का प्रश्नोत्तरी सेट है। जी हाँ तो प्रीवियस क्वेश्चंस का प्रश्नोत्तरी सेट है। ये वही सारे क्वेश्चंस हैं जो हमारे प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। जी हाँ, तो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगे कि इस वीडियो को लाइक करना चाहिए तो लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा कर लेते हैं कैमरे को जूम ताकि अच्छे से दिख सके आप लोगों को क्वेश्चन। तो थोड़ा सा कर लेते हैं जूम। चलिए, इतने में आप लोगों को अच्छे से दिख जाएगा। तो हम, हम लोग सबसे पहले देखेंगे पहला क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन में बोला जा रहा है किसी पिंड का भार। जी हाँ, तो किसी पिंड का भार तो कितना कैसा होता है, तो किसी पिंड का भार जो है इसका आंसर हो जाएगा बी। जी हाँ, तो आंसर बी ध्रुवों पर अधिकतम होता है। जी हाँ, तो ध्रुवों पर जो किसी पिंड का भार होता है वो अधिकतम होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है सेट में लिफ्ट में। जी हाँ, तो लिफ्ट में व्यक्ति का भार तब अधिक होता है जब लिफ्ट, जी हाँ, तो जब लिफ्ट की स्थिति क्या होती है, तो इसका भी सही आंसर जो हो जाएगा आंसर सी, यानी कि ऊपर की ओर त्वरण से गमन कर। जी हाँ, तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जाती है तब किसी व्यक्ति का भार जो है अधिक होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है किसी पिंड का, जी हाँ, तो किसी पिंड का, किसी पिंड को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाने पर क्या होगा। जी हाँ, तो किसी पिंड को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाने पर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर जो है, उसका सही आंसर है जो है दोस्तों, उसका द्रव्यमान वही रहेगा किंतु भार भिन्न होगा। जी हाँ, तो द्रव्यमान वही रह जाएगा लेकिन भार जो है वो बदल जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है, जी हाँ, तो हमारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर चार में किसी पिंड का वेग दुगना हो जाएगा। तो किसी पिंड का वेग दुगना हो, हो जाए तो उसकी क्या है जो बदलेगी या फिर इस वही रहेगी, तो इसका सही आंसर है आंसर बी, उसका संवेग जो है दुगना हो जाएगी। जी हाँ, तो उसका संवेग किसी पिंड के वेग में अगर वेग दुगना हो जाए तो उसका जो संवेग भी है वो भी दुगना हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है किसी पिंड का, जी हाँ, तो किसी पिंड का वेग दो गुना हो जाने पर उसकी गतिज ऊर्जा, जी हाँ, तो उसकी गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इसका सही आंसर दोस्तों आंसर सी, यानी कि चार गुनी हो जाएगी। जी तो जब पिंड के वेग को दो गुना कर दिया जाएगा तो उसकी जो गतिज ऊर्जा जो है वो चार गुनी हो जाएगी। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है, वायुमंडलीय दाब को मापने का आवश्यक यंत्र कौन सा है? जो तो वायुमंडलीय दाब को मापने का आवश्यक यंत्र कौन सा है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वीवीआई क्वेश्चन है। जी तो वीवीआई क्वेश्चन है क्योंकि हमारे एग्जाम्स में लगातार बार बार ही एग्जाम दोहराए जाते हैं। तो इसका सही आंसर आप लोगों को पता ही होगा, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, बैरोमीटर। जी तो बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जी तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है जो कि बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, किसी पिंड का अधिकतम भार। जी तो किसी पिंड का अधिकतम भार किस स्थिति में ज्यादा यानी कि होता है, अधिकतम भार होता है? तो इसका भी सही आंसर जो है आप लोगों को पता होगा, जो निर्वात में जो है किसी पिंड का भार अधिकतम होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एक जल से भरे बीकर में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, बर्फ के, के पिघलने पर बीकर का जल का तल क्या होगा? जी तो बीकर के जल के तल में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका भी सही आंसर जो है आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है कि पूर्वता पूर्वता बना रहेगा, यानी कि कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि वहां पे तो ऑलरेडी पहले से जो है बर्फ, बर्फ का आयतन ही <clears throat> सिर्फ शेप चेंज हुआ है, आयतन तो चेंज नहीं हुआ, इसलिए कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है, निम्नलिखित द्रव्यों में से उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो निम्नलिखित द्रव्यों में से उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, तो पारा। जी हाँ, तो पारा जो है उष्मा का सबसे अच्छा चालक है। जी हाँ, तो पारा बहुत उष्मा का सबसे अच्छा चालक है, जो कि द्रव्यों में सबसे अति माना जाता है, अति उत्तम चालक माना जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, आर्द्रता मापी यंत्र की सहायता से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? तो आर्द्रता मापी यंत्र से किस चीज का मापन किया जाता है? तो इसका सही आंसर जो है अपेक्षित आर्द्रता। जी तो आर्द्रता मापी यंत्र से अपेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, निम्नलिखित में से, जो तो निम्नलिखित में से किसकी विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य सबसे लंबी होती है? जो तो किस किरण की जो है विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग जो है वो सबसे लंबी होती है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। <clears throat> तो इसका सही आंसर है अवरक्त किरण। जी तो अवरक्त किरण की जो है वो लंबाई सबसे अधिक होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है पूर्ण सूर्य ग्रहण। जी तो पूर्ण सूर्य ग्रहण में सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? जी तो कौन सा भाग दिखाई देता है? तो इसका सही आंसर है क्रीट। जी हाँ तो क्रीट यानी कि कोरोना भी जिसको कहते हैं, वो भाग सूर्य ग्रहण, पूर्ण सूर्य ग्रहण के बाद यानी कि स्थिति में दिखाई देता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है समतल दर्पण द्वारा बना, बनी प्रतिबिंब। जी तो समतल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसका सही आंसर है आभासी होता है। जी तो समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो है वो आभासी होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है दंत चिकित्सक का दर्पण। जी तो दंत चिकित्सक का दर्पण कौन सा दर्पण होता है? तो इसका सही आंसर है आंसर डी, यानी कि अवतल दर्पण लगा होता है। जी तो दंत चिकित्सक का दर्पण अवतल दर्पण को कहा जाता है। जी तो अवतल दर्पण को कहा जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है मोटर वाहनों के पीछे, जी तो मोटर वाहनों के, के पीछे का दृश्य देखने हेतु कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? जी तो किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, यानी कि उत्तल दर्पण लगा होता है मोटर वाहनों के पश्च दृष्टि देखने के लिए। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है पूछा जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी भी आई क्वेश्चन है दोस्तों, इसे प्राथमिक रंग कहते हैं। तीन प्राथमिक वर्ण कौन कौन से हैं? तो यानी कि तीन, तीन प्राथमिक रंग जो हैं वो कौन कौन से हैं? तो इसका सही आंसर है आंसर ए, यानी कि नीला, हरा और लाल। जी तो नीला, हरा और लाल जो है ये तीन प्राथमिक रंग है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है कम, कैमरे का कौन सा भाग मानव नेत्र की दृष्टि पटल का के सदृश है? जी तो कैमरे का कौन सा भाग जो है मानव नेत्र के दृष्टि पटल यानी रेटिना के सदृश है, यानी कि जैसा ही है। तो इसका सही आंसर है आंसर बी फ़िल्म। जी तो कैमरे का जो फ़िल्म जो है वो रेटिना के सदृश कार्य करता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों के स्त्रियों के स्वर के तीक्ष्ण होने का कारण क्या है? जी तो तीक्ष्ण होने का कारण क्या है? तो इसका सही आंसर है आंसर ए उच्च आवृत्ति। जी तो उच्च आवृत्ति के कारण यही है जो दोस्तों वो स्त्रियों की ध्वनि अधिक तीक्ष्ण होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, जी हाँ तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है ध्वनि का अधिकतम वेग किसमें होता है? जी हाँ तो ध्वनि का अधिकतम वेग जो है किसमें है? तो ये आपका यूनिवर्सल क्वेश्चन है। जी हाँ तो ये आपका यूनिवर्सल क्वेश्चन है, बार बार हमारे एग्जाम्स में पूछा जाता है और बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। तो इस्पात में जो है ध्वनि का वेग सबसे अधिक होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है मॉक संख्या। जी तो मॉक संख्या का संबंध किससे है? जी तो मॉक संख्या का जो संबंध है वो किससे है? तो मॉक संख्या का संबंध अंतरिक्ष यान के वेग से है। जी तो अंतरिक्ष यान के वेग से है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, जी तो सर दोस्तों यहाँ पे बाय मिस्टेक हो गया। अंतरिक्ष यान का संबंध जो है वो वायुयान वायुयान के वेग से है। जी तो वायुयान के वेग से है, बाय मिस्टेक हो गया था दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जी तो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा गया है निम्नलिखित में से, जी तो निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? जी तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन सी युक्ति जो है वो ट्रांसफर करती है? तो इसका सही आंसर है विद्युत मोटर। जी हाँ तो विद्युत मोटर जो है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में ट्रांसफर करती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन कैसे होता है? जी हाँ, तो किस रूप से किस रूप में होता है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी। जी हाँ, तो आंसर बी जो है इसका सही है विद्युत से यांत्रिक। जी हाँ, तो विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में बदल होता है। जी हाँ, तो ध्वनि ऊर्जा में होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है, जी हाँ, तो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली युक्ति कहलाती है। जी हाँ, तो युक्ति क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर है क्या? तो डायनेमो। जी हाँ, तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो डायनेमो कहलाती है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा पूछा जा रहा है विद्युत परिपथ। जी हाँ, तो विद्युत परिपथ का विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य क्या होता है? जी हाँ, तो <clears throat> विद्युत परिपथ में जो है वो फ्यूज का कार्य क्या होता है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर है आंसर सी। ले चलते हैं हम डायरेक्ट आपको आंसर की ओर। तो आंसर सी इसका सही है अतिभारण। जी हाँ, तो अतिभारण <clears throat> या लघुपतन की स्थिति में परिपथ का भंग करना। जी हाँ, तो परिपथ का भंग करना जो है वो फ्यूज का कार्य होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है परमाणु की प्रभावी त्रिज्या कितनी होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। परमाणु की प्रभावी त्रिज्या जो है वो कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों आंसर बी, यानी कि ten to the power minus ten. जी हाँ, तो ten to the power minus ten यानी फिर या फिर इसको बोल सकते हैं टेन इनवर्स टेन मीटर होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है यूरेनियम 235। जी हाँ, तो यूरेनियम 235 नाभिक में क्या होते हैं? जैसे तो यूरेनियम 235 के नाभिक में न्यूक्लियस में क्या होते हैं? तो इसका सही आंसर है आंसर डी, यानी कि प्रोटॉन व न्यूट्रॉन का बल। जी तो न्यूट्रॉन का बल संख्या जो है 235 होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, जो कि 27 नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, परमाणु के जी तो परमाणु में नाभिक परिवर्तन के फलस्वरूप तरंग किरणें कौन सी है? तो तरंग या फिर किरणें जो है वो कौन सी है? तो इसका सही आंसर है, इसका भी आंसर डी, यानी कि वाई किरणें, यानी कि सॉरी दोस्तों गामा किरणें। परमाणु के नाभिक में परिवर्तन के फलस्वरूप गामा किरणें उत्पन्न होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, खगोलीय दूरी का मात्रक क्या है? जी तो खगोलीय दूरी का मात्रक जो है वो क्या है? ये वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि हमारे एग्जाम्स में ये भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आंसर डी। जी हाँ, तो आंसर डी यानी कि प्रकाश वर्ष। जी हाँ, तो खगोलीय दूरी का मात्रक प्रकाश वर्ष है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है सूर्य के, जी हाँ, तो सूर्य के अलावा पृथ्वी के निकटतम तारे से प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में, यानी कि पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? जी तो कितना समय लगता है? तो इसका सही आंसर है आंसर सी, यानी कि 4.2 वर्ष लगता है। जी तो 4.2 वर्ष लगता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन में पूछा गया है, समुद्र में डूबी वस्तुओं का पता लगाने हेतु प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? जो तो समुद्र में कोई वस्तु अगर डूबा हुआ है तो उसको पता लगाने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी, यानी कि सोनार। जो तो नौ संचालकों द्वारा सोनार का प्रयोग किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है निम्नलिखित, जी तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? जी तो स्नेहक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, तो इसका सही आंसर है आंसर डी, यानी कि ग्रेफाइट। जी तो भारी मशीनों में जो है वह स्नेहक के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है ऑटो वाहनों में, जी तो ऑटो वाहनों में द्रव चलित, जी तो द्रव चलित यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक किसका सिद्धांत है? जी तो हाइड्रोलिक ब्रेक का सिद्धांत किसका है? तो इसका सही आंसर है पास्कल, यानी कि आंसर सी, पास्कल के के अनुसार कार्य करती है। जी तो पास्कल के सिद्धांत के अनुसार हाइड्रोलिक ब्रेक काम करती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है डॉक्टरों द्वारा, जो तो डॉक्टरों द्वारा रोगी व्यक्ति के पेट की आंतरिक परीक्षण हेतु आदर्श अंतर्दर्शी यानी कि एंडोस्कोप का प्रकाश में क्या होता है? जी तो एंडोस्कोप के प्रकाश में कौन सा किरण होता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है पूर्ण आंतरिक परावर्तन निर्भर करता है। जी तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर ये जो प्रकाश जो है निर्भर करता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है। जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है बोला जा रहा है एसी को डीसी में, जी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसी को डीसी में परिवर्तन करने की युक्ति कौन सी है? जो तो परिवर्तित करने की युक्ति जो है वो कौन सी है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी, यानी कि दृष्टिकारी, जिसको इंग्लिश में बोला जाए तो रेक्टिफायर बोला जाता है। जी तो रेक्टिफायर अगर हिंदी में बोला जाए तो दृष्टिकारी, दृष्टिकारी कहा जाता है, जिसको हम लोग नॉर्मली अडेप्टर के रूप में प्रयोग करते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है, जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन में बोला जा रहा है प्रकाश के वेग की तुलना में, जो तो प्रकाश के वेग की तुलना में रेडियो तरंग की वेग में क्या अंतर होता है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी, सॉरी दोस्तों आंसर सी, यानी कि जो है रेडियो तरंगों का वेग जो है वो अधिक होता है। जी तो रेडियो तरंगों का वेग जो है वो अधिक होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है बोला जा रहा है, जी तुम्हारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है निम्नलिखित में से, जी तो निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा कण प्रतिकण है? जी तो कण प्रति कण है, तो इसका सही आंसर है आंसर सी, यानी कि इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन। जी तो इलेक्ट्रॉन जो है वो एक कण है और पॉजिट्रॉन एक प्रतिकण है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है बोला जा रहा है थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन में। जी तो थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? जी तो प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी जो है वो किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी। जी हाँ, तो आंसर बी यानी कि डॉपलर प्रभाव के ऊपर ये आधारित है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कोबाल्ट सिक्सटी। जी हाँ तो कोबाल्ट सिक्सटी से कौन सी किरणें निकलती है? जी हाँ तो कोबाल्ट सिक्सटी से जो है वो कौन सी किरणें निकलती है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी, यानी कि गामा रे, यानी कि गामा किरणें जो है वो निकलती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है हमारे इस सेट नंबर वन में। जी हाँ तो हमारे सेट नंबर वन में जो बोला जा रहा है, जी हाँ तो बोला जा रहा है गुरुत्वाकर्षण के नियम के आविष्कारक कौन है? जी हाँ तो गुरुत्वाकर्षण के नियम के आविष्कारक कौन है? तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है और वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि यह क्वेश्चन बार बार दोहराया जाता है और बहुत ही इजी सा है। तो गुरुत्वाकर्षण के नियम के प्रतिपादक जो हैं वो हमारे न्यूटन महोदय हैं। जी हाँ तो न्यूटन महोदय हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु की, जी हाँ तो वस्तु की क्या जो है होती है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों आंसर सी। जी हाँ तो आंसर सी समान त्वरण होता है। जी हाँ तो समान त्वरण के साथ जो है वो गिरती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, एक गतिशील बस में अचानक ब्रेक लगाने से सवारी आगे की ओर झुक जाती है, यह किस नियम का पालन करता है? जी हाँ तो यह जो है वो किस नियम का पालन करता है? तो इसका सही आंसर है न्यूटन न्यूटन का प्रथम नियम। जी हाँ तो न्यूटन का प्रथम नियम जो है ये पालन करता है। इसका है कि हर हर एक क्रिया के विपरीत क्रिया इसका प्रथम नियम है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है जी की इकाई क्या है? जी हाँ तो कैपिटल जी की इकाई जो है वो क्या है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों आंसर सी, यानी कि newton minus metre square by KG square. चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में आवेग का माप है। जी हाँ तो आवेग का माप जो है वो क्या है? तो इसका सही आंसर है आंसर डी भार। जी हाँ तो भार का जो माप जो है वो आवेग का माप भार का है। जी हाँ तो आवेग भार का माप है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है। जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है बल का मात्रक। जी हाँ तो बल का मात्रक क्या है? जी हाँ तो, तो बल का मात्रक जो है आपका आंसर बी सही है, यानी कि किग्रा मीटर प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। जी हाँ तो किग्रा प्र, मीटर प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है एक माइक्रोन बराबर कितना होता है? ये तो ये आपका वीवीआई क्वेश्चन है। जी हाँ तो वीवीआई क्वेश्चन है क्योंकि ये भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है। पूछा जा रहा है एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? जी हाँ तो, तो एक माइक्रोन जो है आपका zero point zero zero one मिमी के बराबर होता है, यानी कि <clears throat> आंसर डी सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है तापमान का I S I मात्रक क्या होता है? जो तो तापमान का एस आई मात्रक जो है वो क्या होता है? तो इसका सही आंसर है आंसर बी केल्विन। जी हाँ तो केल्विन जो है तापमान का एसआई मात्रक होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है, जी हाँ, तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है स्प्रिंग को, जी हाँ तो स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले बल को क्या कहते हैं? जी तो लगने वाले बल को जो है वो क्या कहते हैं? तो प्रत्यानन बल। जी हाँ तो यानी आंसर डी सही है, तो प्रत्यानन बल कहते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है, तो बोला जा रहा है ग्रहों के गति के नियम के प्रतिपादन प्रतिपादित किसने किया? जाए तो ग्रहों के गति के नियम के प्रतिपादक कौन है या फिर किसने किया? तो आप लोगों को पता ही होगा, ये यूनिवर्सल क्वेश्चन है। जी तो इसे भी अगर देखा जाए तो वीवीआई क्वेश्चन है, बार बार हमारे एग्जाम्स में दोहराया जाता है।
तो ग्रहों के गति के नियम के प्रतिपादक केपलर है। आंसर डी सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो इस सेट नंबर का, सेट नंबर वन का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। कहा जा रहा है एक जेट इंजन, तो एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो एक जेट इंजन जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करती है, यानी कि आंसर डी सही है। चलेंगे इस वीडियो के सबसे लास्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन जो है इस सेट का पूछा जा रहा है, यदि एक कण का वेग अपने आरंभिक मान का एक तिहाई कर दिया जाता है तो कण की गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? जी हाँ, तो गतिज ऊर्जा जो है वो क्या हो जाएगी? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और अगर देखा जाए तो बहुत ही हार्ड भी है। तो कहाँ जा रहा है, एक तिहाई यानी कि एक बटा तीन कर दी जाए, या तो एक बटा तीन कर दी जाए तो गतिज ऊर्जा जो है आपका एक बटा नौ गुनी हो जाएगी। जी तो यानी कि वन बाई नाइन गुनी हो जाएगी। जी तो वन बाई नाइन गुनी हो जाएगी। तो दोस्तों आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। और सेट नंबर दो जो है जल्दी हम आपके सामने लेकर आएंगे। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद कोई सूचना, सुझाव या फिर शिकायत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने और साथ ही साथ दोस्तों जिन लोगों ने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।